आयूर्वेदा होम केर में आपका स्वागत है इस चानल में आपको दिये जाएंगे आयूर्वेद के घरेलू नुस्खे इनका उप्योग करें और अपनी परेशानी और बिमारियों को दूर करें वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइ और लाब उठाईए आज हम लाए हैं जवान रहने के आयूर्वेदिक नुस्खे यानि आयूर्वेदिक आंटी एजिंग ट्रीट्मेंट बुढ़ापी की अवस्था हर मनुष्य के जीवन का ऐसा अंग है जब अंग प्रत्यंग धीले पड़ जाते हैं चहरे से रौनक और शरीर से स्फूर्ती भी चली जाती है ज्यादातर मनुष्यों में इस अवस्था में अनेक प्रकार के रोग उत्पन हो जाते हैं ऐसे में उनका मन भी उत्साहीन हो जाता है परन्तु क्या वास्तव में जीवन का अंतिम छोड इस प्रकार का होना चाहिए क्या हम रूप से कार्यान वित रखना भी है शरीर में उल्जा को बढ़ा कर मन को शांत रखना आयुरवेदिय विधान है बुढ़ापी के लक्षण हटानी के लिए कुछ प्राकृतिक साधन का इस्तमाल कर सकते हैं चलिए जानते हैं क्या है वो साधन चंदन की लकडी का तेल और रो पश्रेश्ट साधन है नीमबू के रस की कुछ बूंदे चहरे पर लगाने और टमाटर का रस चहरे पर लगाने से चहरे की तवचा से दागधब्बे गायब हो यदि आलू और टमाटर का रस लगाया जाए तो इससे चहरा निखर जाता है सेब का गूदा मुलतानी मिट्टी में मिलाकर लगाने से भी चहरे का रंग निखर जाता है कुछ बादाम की गिरियों को भिगो कर रखते इन्हें पीसकर मलाई में मिश्रित कर लें और इस मिश्र पूर रखने के लिए कुछ भोजन पर भी ध्यान देना चाहिए जिन्हें हम आंटी एजिंग फूट कह सकते हैं फाइबर युक्त भोजन का सेवन करें साबुद दालें चोकर युक्त आटा और छिलके वाले चावल खाएं आंटी ऑक्सिदेंस युक्त विभिन प्रकार के भोजन का सेवन अधिक करना चाहिए जिनमें रंगीन, सबजियां जैसे टमाटर, कदू, भिंडी, पालक, गाजर और जम्बू इत्यादी शामिल हैं राजमा, स्ट्रॉबरी, नीम्भू, संत्रा और दालचीनी का उप्योग करें आपके लिए हम बताते हैं कुछ लाबदा हो सके उतना ज्यादा पानी पीजिए, सूर्य की किरणों को सीधे त्वचा पर ना पढ़ने दें, तपती धूप में बाहर ना निकलें, सदैव प्रसन जित रहें और मादक पदार्थों के सेवन से खुद को बचाएं, चाह कॉफी के अधिक प्रयोग से त्वचा सूख ज अपनी प्रक्रती के अनुसार आयुर्वेदिय परामर्श और चिकित्सा लेना भी हितकारी है